दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि nmmse का जो एग्ज़ाम होता है उसके लिए क्या नियम और शर्त है, अर्थात कौन से विद्यार्थी इस परीक्षा को दिला सकते हैं, और इसके साथ ही साथ हम इस पर भी बात करेंगे कि इस एग्ज़ाम का जो है syllabus क्या होता है। देखिए, यह जो है एक छात्रवृत्ति परीक्षा होती है जो कि कक्षा आठवीं पढ़ रहे विद्यार्थियों के लिए होता है। इस परीक्षा को जो भी विद्यार्थी पास कर लेते हैं उन्हें कक्षा नौवीं से लेकर के बारहवीं तक हर माह एक हज़ार रुपये की राशि अर्थात टोटल अड़तालीस हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति उनको मिलती है। बहुत अच्छी योजना है। इसका फॉर्म भराया जा रहा है। फॉर्म कैसे भरना है इसका वीडियो हमने पहले से बना दिया है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस फॉर्म को कौन-कौन से विद्यार्थी भर सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छा जानकारी है। यहाँ पर देख सकते हैं हमने एक लेटर का पीडीएफ ओपन किया है जो कि राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद S C E R T Chhattisgarh द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, इसमें देख सकते हैं यह जो विज्ञापन है वह राष्ट्रीय साधन सह प्रावीण्य छात्रवृत्ति परीक्षा nmmse 2023-24 के लिए है। इस फॉर्म को जो जमा करने का जो लास्ट डेट है वो 8 सितंबर 2023 है और परीक्षा 10 दिसंबर 2023 को होगा। ठीक है, यह योजना क्या है इस पर चलते हैं। भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग नई दिल्ली द्वारा राष्ट्रीय साधन सह प्रावीण्य छात्रवृत्ति योजना nmmse, यहाँ पर डबल एस हो गया है, ये ई है, के अंतर्गत राज्य के कक्षा आठवीं में अध्ययनरत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के मेधावी विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति प्रदान करता है। इसका अर्थ यह है कि राज्य में, हर राज्य में जो कक्षा आठवीं पढ़ रहे हैं विद्यार्थी और आर्थिक रूप से कमज़ोर है, ठीक है, उस वर्ग के मेधावी छात्र छात्राओं को यह छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है। उक्त योजना के अंतर्गत छात्रवृत्ति की प्राप्ति हेतु, अर्थात इस छात्रवृत्ति को प्राप्त करना है तो इसके लिए राष्ट्रीय साधन सह प्रावीण्य छात्रवृत्ति परीक्षा nmmse सत्र 23-24 के लिए राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद छत्तीसगढ़ रायपुर द्वारा राज्य के प्रत्येक विकासखंड के लिए निर्धारित परीक्षा केंद्र कुल 146 में आयोजन हेतु निःशुल्क ऑफलाइन आवेदन आमंत्रित किया जाता है। इसका मतलब ये है कि इस छात्रवृत्ति को जो विद्यार्थी प्राप्त करना चाहते हैं उनको एक परीक्षा दिलानी पड़ेगी। उस परीक्षा का नाम है nmmse, ठीक है, और इसके लिए जो परीक्षा होगी वो प्रत्येक विकासखंड में होगा। ठीक है, एक स्कूल को यहाँ पर सेंटर दिया गया है हर विकासखंड में, आगे सेंटर की लिस्ट भी बताऊंगा। ठीक है, अभी संख्या को देख लेते हैं। और इसमें जो फॉर्म भरने की प्रक्रिया है वो ऑफलाइन होगी, अर्थात ये ऑनलाइन नहीं होगा। ठीक है, इसको आपको भर करके अपने स्कूल में जमा करना होगा और आवेदन की जो प्रक्रिया है वो बिल्कुल निःशुल्क है। क्लियर है। अब आगे हम बात करते हैं कि इसकी पात्रता कौन-कौन है।
कौन से विद्यार्थी इस परीक्षा को दिला सकते हैं? तो छत्तीसगढ़ शासन द्वारा संचालित शासकीय विद्यालय, यहाँ पर देखेंगे शासकीय विद्यालय, शासकीय अनुदान प्राप्त विद्यालय या स्थानीय निकाय लोकल बॉडी विद्यालय के अंतर्गत कक्षा आठवीं में सत्र 2023-24 में अध्ययनरत हो, अर्थात अभी जो सत्र चल रहा है 23-24, उसमें कक्षा आठवीं पढ़ने वाले विद्यार्थी जो कि इन सभी स्कूल से हो वो दिला सकते हैं। और इसके साथ साथ उन विद्यार्थियों की पिछली कक्षा अर्थात सातवीं में 55% अंक होना चाहिए कम से कम, और जो एस सी एस टी के विद्यार्थी है, वर्ग के विद्यार्थी हैं, उनको 5% की छूट है, अर्थात उनका 50% होना चाहिए। ठीक है, अब उसके पश्चात देखते हैं विद्यार्थी के पिता या पालक की वार्षिक सकल आय 3.5 लाख अर्थात 3.5 लाख रुपये से अधिक नहीं होना चाहिए, 3,50,000 से अधिक नहीं होना है। ठीक है, वार्षिक आय कितना होना चाहिए? 3,50,000 से अधिक नहीं होना चाहिए, अर्थात इससे कम होना चाहिए। ठीक है, उसके पश्चात यहाँ दिया गया है शासन द्वारा प्रदत्त छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत चयनित विद्यार्थियों को किसी एक छात्रवृत्ति का लाभ मिल सकेगा। NMS के लिए छत्तीसगढ़ राज्य हेतु कुल आवंटित कोटा 2246 है। इसका मतलब यह है कि इसके अतिरिक्त राज्य शासन के द्वारा जो विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति मिलती है तो उनमें से केवल या तो उनको मिलेगा या यह वाला योजना की मिलेंगे, अर्थात एक प्रकार की छात्रवृत्ति मिलेगी। तो अगर दोनों छात्रवृत्ति की तुलना करें तो ये ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि इसमें हर माह प्राप्त होता है। अब यहाँ पर इसको ध्यान दीजिएगा, केंद्रीय विद्यालय अर्थात KVS और उसके साथ साथ नवोदय विद्यालय और अशासकीय विद्यालय अर्थात प्राइवेट स्कूल, आवासीय विद्यालय में पढ़ने वाले छात्र को NMSE के हेतु पात्रता नहीं है, अर्थात इतने विद्यालय के जो विद्यार्थी है वो इस प्रकार की परीक्षा के लिए पात्रता नहीं है। अब आवासीय विद्यालय किसे कहा जाता है? परिसर में रहने वाले विद्यार्थियों के लिए शिक्षा प्रदान करता है, जहां विद्यालय, आवास और भोजन जैसी सुविधाएं प्रदान की जाती है। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक जितने भी स्कूल का उल्लेख किया गया है वहाँ पढ़ने वाले विद्यार्थी इस परीक्षा के लिए पात्र नहीं होते। ठीक है, उसके पश्चात देख सकते हैं छात्रवृत्ति। छात्रवृत्ति के बारे में बताया गया है, उक्त योजना के अंतर्गत इस परीक्षा में चयनित विद्यार्थियों को कक्षा नौवीं से बारहवीं तक प्रति माह एक हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है। ठीक है, टोटल अड़तालीस हज़ार रुपये मिलेगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन में कौन-कौन सा दस्तावेज लगेगा। तो सबसे पहले विद्यार्थी को अपने पिताजी या पालक का आय प्रमाण पत्र बनवाना होगा और आय प्रमाण पत्र सत्र 2022-23 का होगा, अर्थात 31 मार्च के बाद का होना चाहिए, ठीक है, पश्चात। और इसको कहाँ से बनवाना है? सक्षम अधिकारी से। सक्षम अधिकारी कौन-कौन होंगे? या तो आप कलेक्टर सर से बनवा सकते हैं, या एसडीएम सर से बना सकते हैं, या तहसीलदार या नायब तहसीलदार आदि से बनवा सकते हैं, ठीक है। और पिता या पालक यदि शासकीय या अर्धशासकीय कर्मचारी है, ठीक है, तो उनके विभाग का जो सक्षम अधिकारी है अर्थात जो उनका डीडीओ है, उनके द्वारा जारी सत्र 2022-23 का आय प्रमाण पत्र इसमें लगेगा, ठीक है। उसके पश्चात अंक सूची, कक्षा सातवीं उत्तीर्ण अंक सूची, जिसमें कम से कम विद्यार्थी का 55% हो, है ना, प्राप्तांक, और यदि वो एससी या एसटी कैटेगरी के हैं तो उसका कम से कम 50% हो। अब यहाँ पर देख सकते हैं जाति प्रमाण पत्र। तो जाति प्रमाण पत्र किन विद्यार्थियों को लगेगा? अनुसूचित जाति एससी एवं अनुसूचित जनजाति एसटी विद्यार्थियों के लिए सक्षम अधिकारी द्वारा विद्यार्थी के नाम पर, यहाँ देख लेंगे विद्यार्थी के नाम पर होना चाहिए, ठीक है, जाति प्रमाण पत्र उसको जमा करना पड़ेगा। तो पहले आप इसको बनवा लीजिए। आगे बात करते हैं आवेदन पत्र जमा करने की तिथि क्या है। तो जो विद्यार्थी है वो अपने स्कूल में 8 सितंबर तक जमा करेंगे, 8 सितंबर 2023 तक, ठीक है। और जो आवेदन प्राप्त होंगे उसका पूरा एनालिसिस किया जाएगा, वो सही है कि गलत है। उसके पश्चात प्रधान पाठक के द्वारा 11 सितंबर को आगे प्राचार्य जो केंद्राध्यक्ष है उनके पास जमा करेंगे। बाकी की प्रक्रिया जो है विभागीय है, ये सर लोगों के लिए है, यहाँ पर विद्यार्थी के लिए है, ठीक है। 8 सितंबर तक जमा करना है, ये मान के चलिए, ठीक है। उसके पश्चात देख सकते हैं ये भी विभागीय है, यहाँ प्रमुख है कि परीक्षा का माध्यम क्या होगा। तो परीक्षा आप हिंदी माध्यम में दिला सकते हैं या फिर इंग्लिश माध्यम में, ठीक है, अंग्रेजी माध्यम में। अब परीक्षा का प्रश्न पत्र किस प्रकार से होगा? तो परीक्षा का जो प्रश्न पत्र होगा इसमें दो पेपर होंगे, पहला पेपर 1 और दूसरा पेपर 2। तो पेपर 1 में देख सकते हैं मैट की परीक्षा होगी, अर्थात बौद्धिक योग्यता परीक्षण, मेंटल एबिलिटी टेस्ट। इसमें टोटल जो है 90 प्रश्न होंगे। कितने प्रश्न होंगे? 90 प्रश्न। और 90 प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न जो है एक अंक का होगा, तो टोटल 90 अंक का यह परीक्षा होगा। कौन सा? पेपर फर्स्ट। यह जो है प्रातः 10 बजे से लेकर 11:30 बजे तक होगा, डेढ़ घंटे का समय, समय इसमें रहेगा। उसके पश्चात जो पेपर 2 है वो दोपहर 1 बजे से 2:30 बजे तक होगा, डेढ़ घंटा इसमें भी मिलेगा। और यह होगा सेट का एग्जाम, अर्थात शैक्षिक योग्यता परीक्षण। इसमें 3 विषय होंगे, गणित होंगे, विज्ञान होंगे और सामाजिक विज्ञान होंगे। तो गणित के 20 प्रश्न पूछे जाएंगे, विज्ञान के 35 प्रश्न पूछे जाएंगे और सामाजिक विज्ञान के भी 35 प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। अब जितना प्रश्न है उतना ही अंक है, अर्थात 90 प्रश्न है, 90 अंक है, टोटल 180 अंक की यह परीक्षा होगी। अब इस परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या होगा, विषय तो आपको पता चल गया। तो देख सकते हैं पाठ्यक्रम जो है पहला तो मेंटल एबिलिटी टेस्ट है, लेकिन यहाँ के जो पाठ्यक्रम की बात करें गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का, तो छत्तीसगढ़ शासन स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा संचालित विद्यालयों में कक्षा सातवीं एवं आठवीं के पाठ्यक्रम पर आधारित बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। ठीक है, अर्थात कक्षा सातवीं और आठवीं का आप गणित को, विज्ञान को और सामाजिक विज्ञान को अच्छे से पढ़ लीजिए। ठीक है, और उसके अंतर्गत ऑप्शनल प्रश्न आएंगे, वैकल्पिक प्रश्न आएंगे, उसको आपको बनाना है। इसके साथ ही साथ देख सकते हैं निगेटिव मार्किंग अर्थात ऋणात्मक अंकन इसमें नहीं है। अगर आप प्रश्न को गलत उत्तर टिक लगा देते हैं तो भी आपका नंबर नहीं कटेगा। ठीक है, बहुत अच्छा मौका है। इसके पश्चात देख सकते हैं पुनर्मूल्यांकन अर्थात फिर से चेक करने का यहाँ पर कोई प्रावधान नहीं है। क्लियर है? जब आप परीक्षा दिला लेंगे तो परीक्षा का जो परिणाम है आपको SCERT का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर प्राप्त होगा। यहाँ से आप रिजल्ट को चेक कर सकेंगे। ठीक है, इतनी जानकारी है। अब हम बात करते हैं कि परीक्षा केंद्र कहाँ कहाँ हैं। तो परीक्षा केंद्र के लिए मैं यहाँ पर इस पेज को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप थोड़ा सा रोक करके देख लेंगे। इसमें जिला के अनुसार से परीक्षा सूची इसमें दिया गया है। ठीक है, मैं थोड़ा सा इसको नीचे कर रहा हूँ, आप पढ़ लीजिएगा। जैसे रायपुर जिला का आ गया, रायपुर जिला में चार ब्लॉक में चार स्कूल को दिया गया है। महासमुंद का आ गया, धमतरी का है। ठीक है, आप देख लीजिएगा। आप अपने जिला के अनुसार से देख लेंगे, जहाँ पर आता है उसको रोक लेंगे, आपको जानकारी मिल जाएगी। वीडियो को पॉज करके देख लेंगे। ठीक है, तो ये जानकारी है। अब इसके पश्चात शुरू हो जाता है फॉर्म भरना। तो फॉर्म भरने के लिए आपको इस फॉर्म को भरना पड़ेगा और इस फॉर्म को कैसे भरना है इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है, उसको देख लीजिएगा। इस वीडियो में आपको इस परीक्षा के संबंध में नियम, शर्तें और syllabus की जानकारी देना उद्देश्य था, जो पूरा हुआ। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताइएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। जुड़े रहिएगा Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल से। नमस्कार।